दोस्तों Drupal में आज हम एक और मॉड्यूल को एक्सप्लोर करेंगे और वो मॉड्यूल है हमारा Link Plain Text Formatter, है ना। अगर आप Drupal में कोई यूआरएल कनेक्ट करना चाहते हो, कोई फील्ड आप बना रहे हो जिसमें आपने किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को, थर्ड पार्टी वेबसाइट को आपने कनेक्ट किया है, उसका हाइपर लिंक आपने लगाया है, या आपने कोई इंटरनल पेजेस जो आपके Drupal के इंटरनल पेजेस है उसको आपने वहाँ पर हाइपरलिंक लगाया और आप व्यू बना रहे हैं और व्यू में अगर आप चाहते हो कि वो जो फॉर्मेट है एज अ प्लेन टेक्स्ट दिखे, वहाँ पर लिंक हाइपर टैग जो है आपका वो नहीं आए, एंकर टैग आपका नहीं आए, तो उसके लिए ये मॉड्यूल यूज़ होता है Link Plain Text Formatter. इस मॉड्यूल को यूज़ करने के लिए आप यहाँ पर इस मॉड्यूल को यूज़ करने के लिए ये कंपोजर कमांड रन करके आप मॉड्यूल को कॉन्फ़िग कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद में जब आप व्यू में जाएंगे, जैसे मैंने यहाँ पर एक व्यू बनाया है, है ना, ये व्यू बनाया है और इस व्यू में यहाँ पर ये डेमो लिंक, ये मेरी एक फील्ड है। इस फील्ड पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख रहे हो Plain Text Formatter आ रहा है। अभी यहाँ पर मैंने गूगल को लिंक किया, लेकिन यहाँ पर Google as a plain text दिख रहा है। और इस कंटेंट को अगर मैं एडिट करूं तो यहाँ पर इस कंटेंट को मैंने एडिट किया है और यहाँ पर देखिए मैंने गूगल डॉट कॉम को यहाँ पर लिंक किया है, लेकिन यहाँ पर Google as a plain text क्यों दिख रहा है? यहाँ पर Google as a plain text इसलिए दिख रहा है क्योंकि यहाँ पर जो है वो मैंने as a plain text format लिया। तो ये मॉडल इंस्टॉल करने के बाद आपको एक प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेटर का फीचर और मिल जाएगा, जो कि आप व्यू के अंदर भी यूज़ कर सकते हो और मैनेज डिस्प्ले के अंदर भी यूज़ कर सकते हो।